दोस्तों आपने अपिश्टोक के बारे में काफी ज़्यादा रिसर्च किया इधर उधर से जाना और अपिश्टोक को अच्छे से समझ लिया इसके बाद फाइनली आपने डिसाइड किया कि आपिश्टोक पर मुझे डिमेट अकाउंट क्रियेट करना है लेकिन आपको डिमेट अकाउंट क्रियेट करना नहीं आ रहा है तो आज के इस वीडियो में आपकी help करूँगा step by step डिमेट अकाउंट क्रियेट करने में मदद करूँगा वीडियो को पूरा लाज तक ध्यान से देखते रहेगा इससे पहले मैं आपको बता दू कि इसमें आपको क्या क्या डॉकुमेंट का ज़रूत पड़ता है जिसे आपको आसानी हो तो सबसे पहले आपको bank का details, अधार कार्ड, mobile number और ये अधार कार्ड और mobile number आपस में link होना चाहिए pen card और एक email id ये पांचों चीज़े आपके पास होना ज़रूरी है तभी आप email account create कर सकते हैं अब ये पांचों चीज़े आपके पास हैं तो आप bank details, अधार कार्ड और pen card ले करके बढ़ जाए और इस वीडियो को step by step follow करते जाए आप अपना 5 मिनट के अंदर email account create कर लेंगे तो चलिए आज का ये वीडियो start करते हैं दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको आप stocks application को install कर लेना है इस application का link आपको इसी वीडियो के description में मिल जाएगा आप वहाँ से directly click करके play store से इस application को install कर सकते हैं जैसे ये application आपका install हो जाएगा इसके बाद आपके सामने यहाँ पर open का option मिलेगा यहाँ पर थोड़ी सी wait करना है installation होने तक इसके बाद आपको यहाँ open पर click कर लेना है जैसे यहाँ open पर click करेंगे यहाँ पर आपको create a new account का option मिल रहा है इस पर आपको click करना है अगर आपको एक नया account create करना है तो simply यहाँ click किए इसके बाद यहाँ पर आपको अपना email id और mobile number इंटर कर लेना है इसके बाद simply आपको send OTP पर click कर देना है इसके बाद आपके mobile number पर एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर enter कर लेना है जैसे आप OTP enter कर लेंगे इसके बाद sign up पर click कर देना है जैसे यहाँ पर click करेंगे आपके सामने यहाँ पर कुछ हिस्तर का interface मिलेगा यहाँ पर आपको pen card और अधार card का ज़रुत पढ़ने वाला है यह चीज बोल रहा है तो simply आपको यहाँ पर continue पर click कर देना है continue पर click किये इसके बाद यहाँ पर आपको अपना pen card का number और date of birth इंटर कर लेना है दोनों चीज़े इंटर करने के बाद आपको next पर click कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको अपने बारे में details थोड़ा सदे देना है जैसे कि आपका gender क्या है male या फिर female वो select कर लिजे इसके बाद आपका marital status क्या है single है या फिर married वो select कर लिजे इसके बाद आपका annual income क्या है आप सालाना कितना कमा लेते हैं 1 लाख या 1 लाख से कम या उससे ज़यादा तो वो आप यहाँ पर select कर लिजे इसके बाद simply आपको नीचे की तरफ scroll down करना है scroll down करेंगे तो यहाँ पर पूछ रहा है कि आपका trading experience क्या है आप कितने साल से trading कर रहा है या फिर अगर आप नए हैं तो पहला वाला option select कीजे इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है are you politically exposed तो यहाँ पर generally no पर click कर दीजे इसके बाद आपको नीचे की तरफ scroll down करना है इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है what is your occupation तो यहाँ पर आप click कीजे इसके बाद आप यहाँ से select कर लीजे कि आप government job में है, public sector में है, businessmen है, student है, retired है तो वो आप यहाँ पर से अपने हिसाब से select कर लीजे इसके बाद यहाँ पर आपको पूछ रहा है is your country of tax residency India तो यहाँ पर simply आपको yes पर click कर देना है इसके बाद आपको नीचे की तरफ और scroll down करना है फिर यहाँ पर taxpayer declaration आएगा इसको पड़ करके इसे check box पर check कर देना है इसके बाद आपको simply नीचे की तरफ next पर click करना है next पर click करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आप अपना address देख लीजे अगर आपका यह address सही है तो yes, this details are correct पर click करके आगे बढ़ जाए इसके बाद आपको इस box में अपना एक digital signature कर लेना है signature कर लेने के बाद आपको next पर click कर देना है फिर यहाँ पर camera का access मांग रहा है camera का access देने के लिए simply आपको नीचे की तरफ next पर click कर देना है फिर आपका camera on हो जाएगा यहाँ पर आपको अपना एक photo click कर लेना है photo अगर सही है तो आपको simply accept पर करना है click अगर आपका photo सही नहीं आया है तो take another पर click कर सकते हैं तो चलिए मैं accept पर click कर लेता हूँ इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं फिर से आपको यहाँ पर next पर click कर देना है next पर click करने के बाद आपको यहाँ पर enter bank details पूछ रहा है तो यहाँ पर आपको अपना bank का details दे देना है जैसे कि यहाँ पर आपको अपने bank में जो भी नाम है अपना नाम यहाँ पर enter कर दीजे इसके बाद IFSC code, bank account number इसके बाद फिर से आपको यहां पर bank account number इंतर करना है इसके बाद आपको अपने bank का type select कर लेना है account type कि आपका saving है फिर current इसके बाद आपको simply next पर click कर देना है इसके बाद आपको अपना email ID verify करना है तो यहां पर आप अपना email ID enter कर लिजए इसके बाद आपको get OTP पर click कर देना है इसके बाद आपके mail ID पर एक OTP आया होगा उसको यहाँ पर enter करके next पर click कर दीजे फिर यहाँ पर sign up for free यानि कि free में account खुल रहा है तो simply यहाँ पर आपको click कर देना है इसके बाद नीचे की तरफ आपको yes पर click करना है इसके बाद आपको फिर से यहाँ पर नीचे की तरफ next पर click करना है फिर आपको यहाँ पर second वाले option पर ही tick रहने देना है और simply आपको next पर click कर देना है make sure कि आपका आधार card mobile number से link होना चाहिए अगर link है तो simply आपको आधार OTP पर click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे आपको यहाँ पर e-sign now का option मिल रहा है आपको फिर से यहाँ पर e-sign now पर click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे आपके सामने NSDL का एक site आ जाएगा यहाँ पर आपको इस check box पर click करना है इसके बाद आपको यहाँ पर अपना अधार कार्ड का नंबर इंटर कर लेना है फिर आपको Send OTP पर क्लिक कर देना है अब आपके अधार कार्ड से लिंक मुबाइल नंबर पर एक OTP आया होगा उस OTP को यहाँ पर इंटर कर लेना है फिर आपको verify OTP पर click करना है जैसे आप यहाँ पर verify OTP पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपका application submit हो गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं maximum 3 दिन का time लगेगा generally 2 दिन में हो जाता है यहाँ पर आपको अपना download कर लेना है जो भी आपने form fill up किया है उसका आप यहाँ पर download link मिल रहा है इस पर आपको click करके download कर लेना है बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं 3-4 step एक दो दिन में complete हो जाएगा इसके बाद आपको login details आपके इसी email ID पर जो आपने अभी email ID इसमें दिया है उसी email ID पर और mobile number पर user ID और password दोनों आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो फिलहाल अभी आपको कुछ नहीं करना है screen off कर दीजिए यह वाला इसके बाद दो दिन के बाद जब आपका user ID और password मिल जाए तो वापस से आप इस application को open कीजिए इसके बाद आपको यहाँ पर उपर वाले नहीं से login successfully हो जाएंगे तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि आप इस stock पर demate account create करना कितना आसान है I hope कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया अगर फिर भी इस वीडियो से related कोई भी डाउट है तो नीचे comment section में पूछ सकते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक से और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अभी तक demate account create नहीं किया है तो description में आपको इस application का link मिल जागा वहां से आप directly क्लिक करके play store से install कर सकते हैं वीडियो पूरा लाइस तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्ट वीडियो मतर तक के लिए जय हिंद जय भारत